Hi guys, welcome to Sarkar traders. और sarkar traders के अंदर मैं Kaushik Sarkar fully technical chart को समझाने के लिए हाजिर हूं। जैसे कि हर रोज मैं समझाता हूं, कल भी मैं समझाया था छोटी टाइम फ्रेम के साथ। मैं पूरा चीजों को समझाऊंगा इस पूरा वीडियो के माध्यम से। समझिए फिर ट्रेड कीजिए, खुद से सीखिए, दूसरे के ऊपर डिपेंड मत रहिए, ये मैं हमेशा कहता हूँ। ओके, ऑन डे का टाइम फ्रेम में निफ्टी का क्या स्थिति है, क्या सपोर्ट लिया है, मैं पहले समझा देता हूं, उसके बाद मैं बाकी चीज को समझाने का कोशिश करता हूं। लेकिन माने या ना माने, मेरा ऑफिस में एक क्लाइंट आता है, खुद ट्रेड, ट्रेड करता है, राइट, जो मेरा ब्रोकरशिप है उसके साथ ट्रेड करता है। उनको मैं पिछले तीन दिन से बताया था, ये जो गिरावट आ रहा है मार्केट का, ये गिरावट आपको 17,650, 17,650 ये गिरावट को रोक सकता है। क्लीन टेक्निकल मैं आप लोगों को भी वीडियो के अंदर बताया हूं और वही चीज हमें दिखाई दे रहा है, राइट। कंटिन्यू मैं TELEGRAM CHANNEL पे आपको क्या कहते हुए आ रहा हूं, IT sector के अंदर ह्यूज गिरावट, IT sector के अंदर ह्यूज गिरावट। लास्ट सेशन पे आपको क्या कॉल दिया हूं, यहां पे देखिए, जिन लोग पूरा दिन, पूरा दिन मार्केट में पागल बना, उनको कभी प्रॉफिट कभी लॉस, कभी प्रॉफिट कभी लॉस, जहां से बाई कर रहा हूं वहां से मार्केट गिर रहा है, जहां से पुट बाई कर रहा हूं वहां से मार्केट ऊपर जा रहा है। मैंने क्या बोलता हूं, एक्सपायरी दिन एक फिक्स प्रॉफिट लिए मार्केट से आउट हो जाओ, डिसिप्लिन को मेंशन करो। मैंने ग्यारह बजे तक ट्रेड किया, उसके बाद मार्केट में आया ही नहीं, मैं मुड़ के नहीं देखा। ओके, उसके बाद ग्यारह बजे नहीं, I hope last twelve o'clock तक, उसके बाद लास्ट सेशन पे पौने तीन बजे, तीन बजे आके मैं आपको एक फिर से कॉल दिया, सेवनटीन रुपीज का कॉल, जो अभी भी आपको दिखाई दे रहा है फिफ्टी सेवन। तो मार्केट के अंदर डिसिप्लिन बनना जरूरी है, और ये डिसिप्लिन, ये रूल्स, ये टेक्निकल हम सिखाते हैं हमारा इन टेक्निकल क्लास के अंदर। जो technical class tenth and twenty fifth every month, tenth and twenty fifth seven thousand के बीच पे मिलता है। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं आज का वीडियो को, जहां पे हम समझेंगे ग्लोबल मार्केट से क्या स्थिति आ रहा है, जहां पे हम समझेंगे OPTION CHAIN क्या कह रहे हैं, जहां पे हम समझेंगे इंडियन टेक्निकल चार्ट क्या कह रहे हैं। बहुत बखूबी से मैं समझाने का कोशिश करूंगा। चलिए दोस्त, sarkar traders से जुड़ना है तो इस नंबर से आप संपर्क करके जुड़ेंगे। बहुत सारे फेक चैनल आ रहा है, बहुत सारे फेक चैनल आ रहा है जो sarkar traders का नाम लेके, यहाँ तक कि sarkar traders का लोगो भी चुरा लिया है। भाई चुराओगे क्या चुराओगे, नॉलेज तो नहीं चुराओगे। चोरी करके यार गलत रास्ते से कोई अच्छा इंसान नहीं बन सकता है, ना ही उनका जिंदगी में एक, अ, सही लेवल बन सकता है। आपने पिछले दो दिन का यूट्यूब वीडियो का कमेंट सेक्शन में देखिएगा, sarkar traders का लोगो देखिए, एक किसी इंसान ने मैसेज करता है, दोस्तों welcome sarkar traders, आप इस नंबर पे संपर्क करें। क्या वो नंबर के साथ इस नंबर का कोई मैचअप होता है क्या? तो sarkar traders का सिर्फ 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 ये दो ही नंबर है, आपको कोई कंटेक्ट करना है sarkar traders के इन दो ही नंबर पे कंटेक्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए दोस्त, चीज़ों को बहुत क्लियरली हम समझेंगे। रामबाण स्ट्रैटेजी, sarkar traders ऐप, सब कुछ आपके सामने अवेलेबल है, ठीक है। चार्ट ओपन कर दिया हूं। निफ्टी का चार्ट में बॉटम लेवल से अच्छा खासा रिकवरी हमें बनता हुआ लास्ट सेशन पे दिखाई दिया है।
Clear? IT sector continue market को गिरा रहा था, ये भी क्लियर, जो मैं आपको कंटिन्यू हमारा TELEGRAM CHANNEL पे बताते हुए आया हूं, है ना, वॉइस मैसेज देके भी बताया हूं। अब देखो क्लियरली ध्यान देना, कल के लिए क्या मैं लेवल बता रहा हूं। सबसे पहले आपको ध्यान दे रहा है IT sector क्या इस हाई के ऊपर आ रहा है। अगर IT sector इस हाई के ऊपर सस्टेनेबल होता है, ध्यान देना है दोस्तों, ऐसे नहीं है कि मैं सर इतना ध्यान नहीं दे पाता हूं तो फिर मार्केट आपके लिए नहीं है, इंटरडे आपके लिए नहीं है, ठीक है। मैं बताऊंगा कैसे आप चारों चीजों को एक साथ ध्यान दे सकते हैं। माइंड एक है, आंखें दो है, लेकिन सिस्टम बहुत हो सकता है, है ना। चलो, तो IT sector को हमें 36,780, 36,800 के ऊपर ऑन आवर्स एक घंटे सस्टेनेबल होने देना है। एक घंटे सस्टेनेबल हो गया है तो IT sector support दे दिया, राइट। रिलायंस ह्यूज गिरावट के बाद अच्छा खासा पॉजिटिवनेस आया है, यानी कल का सेशन पे मैं 2500 का टारगेट एक्सपेक्ट करता हूं रिलायंस के अंदर, क्लियर कट बात। तो रिलायंस अगर 2500 का टारगेट जा सकता है, डेफिनेटली निफ्टी को पॉजिटिव लेके जाएगा। स्टॉप लॉस हम रखेंगे जो इस वन आवर्स का लो है, यानी कि 2475, 75 का। क्लियर। अब आते हैं BANK NIFTY का चार्ट पे। BANK NIFTY एक ट्रेंड के अंदर फंसा हुआ है, ऑन आवर्स का ट्रेंड। ध्यान से समझिए, देखिए, किसी का यूट्यूब चैनल, किसी का TELEGRAM CHANNEL, किसी दूसरे से कॉल लेना, ये सब छोड़ दीजिए। अगर मार्केट में प्रॉफिट करना है तो खुद का दिमाग, खुद का मानी, खुद का मैनेजमेंट। आपका पैसे का जितना चिंता आपको है, किसी दूसरा इंसान को इतना चिंता कभी नहीं हो सकता है, राइट। तो BANK NIFTY इस चेन के अंदर फंसा हुआ है। ऐसे चेन अगर आपको मिल जाता है तो क्या करना है, टॉप मिल गया, बॉटम मिल गया, बॉटम पे आया छोटी टाइम फ्रेम पे, अभी हम ऑन आवर्स देख रहे हैं, लेकिन BANK NIFTY के लिए हमें 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट इस टाइप का चार्ट देखना होता है, जो आपको हमारे ऑनलाइन क्लास के अंदर बहुत बखूबी समझाया जाता है। ओके, तो यहाँ पे छोटी टाइम फ्रेम के साथ हमने एक पॉजिटिव कैंडल बना, उसका लो का स्टॉप लॉस लगाया और बाइंग किया। टॉप में आया, यहाँ पे डाउन छोटी टाइम फ्रेम के साथ एक रेड कैंडल बना, इसका टॉप का स्टॉप लॉस लिया और पुट साइड एंट्री किया। यही तो बात है, इतना ही तो करना है। लेकिन मार्केट में जब बैठते हैं हमारा नर्थ गुम हो जाता है, है ना। तो सही बोल रहा हूँ, गलत बोल रहा हूँ? चलो, तो इसको संभाल के रखना है, डिसिप्लिन को मानना है, दिन के अंदर एक फिक्स प्रॉफिट लेना है, निकल जाना है। अब देखिए कल के लिए BANK NIFTY जैसी इस रेंज को ब्रेक होगा तो मेरा टारगेट होगा eighteen thirty eight thousand three hundred. इस दौर का जो रेजिस्टेंस है 38,300, इसे मैं रेजिस्टेंस के तौर पे फेस करूंगा, लेकिन 38,000 को ब्रेक होने के बाद क्लियर हो गया है। अगर रेंज को ब्रेक नहीं होता है फिर से डाउन आता है, अगर इस रेजिस्टेंस को फेस करके फिर से डाउन आता है, IT sector फिर से डाउन गिराता है, तो क्या होगा, निफ्टी फिर गिरेगा, लेकिन चांसेस थोड़ी सी कम है। मल्टीपल चार्ट मैं यहाँ पे यूज किया हूँ, आपको भी ट्रेड करते हो मल्टीपल चार्ट के साथ ही ट्रेड कीजिए। क्या दिखा रहा हूँ यहाँ पे, हर रोज बताता हूँ, निफ्टी किस पे चलता है, IT sector, Reliance and banking sector, तीनों सेक्टर से मिली जुली निफ्टी चलता है, है ना।
इसके सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है? BANK NIFTY का, उसके बाद आईटी सेक्टर का, उसके बाद रिलायंस का। तो हमें अगर तीनों चार्ट में एक क्या ट्रेंड है, एक डाउन ट्रेंड मिल रहा है कि अप ट्रेंड मिल रहा है, इतना तो आपको आता होगा, है ना। तो हम इसके अंदर क्या देख पा रहे हैं, एक क्लियर, हर एक के अंदर एक क्लियर डाउन ट्रेंड है। तो क्या हम कॉल पोजीशन बाई करेंगे? क्या हम कॉल पोजीशन बाई करेंगे? क्या हम कॉल पोजीशन बाई करेंगे? अब सबका जवाब यही आ रहा है, नहीं सर। तो फिर से क्यों एक्सपायरी दिन में कॉल में बाई करके लॉस ले रहे हैं भाई? सर जब वीडियो सुनता हूं तब बहुत अच्छा लगता है, जब मैं ट्रेड करने लगता हूं तब नर्द गुम हो जाता है। बात वही है, लेवल को समझिए, ट्रेड कीजिए, ठीक है। अब कल का सेशन पे, कल का सेशन पे आईटी सेक्टर अगर यही पॉजिटिवनेस बना के रखा, यही पॉजिटिवनेस बना के रखा, आईटी सेक्टर के ऊपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो भाई। जैसे मैं BANK NIFTY में ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दिया, ऐसे आईटी सेक्टर के ऊपर ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दो। ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट ले लिया है, बैंकिंग सेक्टर सपोर्ट ले लिया है, रिलायंस सपोर्ट ले लिया है, तो बल्ले बल्ले पॉजिटिव ट्रेंड, राइट। ज्यादा समझाने की जरूरत है? मुझे नहीं लगता कि जरा समझाने की जरूरत है। निफ्टी का चार्ट डिस्कस कर दिया हूँ, BANK NIFTY का चार्ट डिस्कस कर दिया हूँ, निफ्टी का नेक्स्ट लेवल क्या हो सकता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं लेवल निफ्टी के लिए जो बताऊंगा, आगे बजट है, भूलना मत। जो मार्केट गिरा था ये आईटी सेक्टर की वजह से गिरा था। कल अगर आईटी सेक्टर, मेन बात है कि कल आईटी सेक्टर सपोर्ट लेगा या नहीं, आईटी सेक्टर का सपोर्ट लिया, निफ्टी अगर 17,800 के ऊपर सस्टेनेबल हुआ तब जाके हमें 17,950 फर्स्ट ऑफ टारगेट मैं बताऊंगा 950। फिर जब ये ट्रेंड सुधर जाता है, जब तक ये ट्रेंड पॉजिटिवनेस चलता रहेगा, ठीक है। अभी तक पॉजिटिवनेस इतना बढ़िया तरीके से नहीं है, मैं ये नहीं बता रहा हूँ मार्केट पॉजिटिव हो गया है, लेकिन पॉजिटिव होने का कोशिश किया है लास्ट टाइम में, ठीक है। जब इस ट्रेंड को पॉजिटिवनेस आके सस्टेन हो जाएगा, ये पॉजिटिव ट्रेंड बन जाएगा, तो मैं कॉल साइड में बने रहूंगा। समझ में आ गया दोस्तों। अब देखते हैं OPTION CHAIN क्या आ रहा है। तो OPTION CHAIN जस्ट आज एक्सपायरी खत्म हुआ है, इतनी ज़्यादा डेटा आपको OPTION CHAIN के ऊपर नेक्स्ट एक्सपायरी का नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर भी देखते हैं 27 जनवरी का क्या डेटा अभी यहाँ पे प्रेजेंट हो रहा है, ठीक है। अभी तक हम देख पा रहे हैं कि 17,800 के ऊपर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भारी है, 17,900 के ऊपर चेंज इन ओपन इंटरेस्ट भारी है, 18,000 के ऊपर भी चेंज इन ओपन इंटरेस्ट, साथ में cumulative open interest, sorry open interest बहुत ज़्यादा है। बट पुट साइड में अभी तक, अभी तक इतनी डेटा इंक्रीज नहीं हुआ है, यानी कि हम फुलफिल, फुलफिल तक ये नहीं कह सकते कि 18,000 के ऊपर मार्केट सस्टेनेबल हो जाएगा। कल जैसे जैसे धीरे धीरे इस साइड में पुट राइटर आते रहेंगे तो हम समझेंगे कि मार्केट सपोर्ट ले लिया है। अगर पुट राइटर नहीं आएंगे तो अभी तक थोड़ा सा हमें 1-2 घंटे ट्रेडिंग और वेट करना है।
आगे समझ में BANK NIFTY का OPTION CHAIN दिखाने की जरूरत है। हम BANK NIFTY का OPTION CHAIN में आ रहे हैं और ट्वेंटी सेवेंथ एक्सपायरी पे जा रहे हैं। क्या यहाँ से कुछ पॉजिटिवनेस आ रहा है क्या, इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों यहाँ से भी आपको कोई खास पॉजिटिवनेस नहीं, लेकिन लास्ट सेशन पे थर्टी एट थाउजेंड के ऊपर put, change in open interest put side के ऊपर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का कंट्रैक्ट हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो कल के लिए एक्सपेक्ट कीजिए थर्टी एट थाउजेंड के ऊपर अगर पंद्रह मिनट सस्टेन हो गया है, इस पंद्रह मिनट का हाई के ऊपर हमने पॉजिटिव ट्रेंड बना लेना है। क्लियर है डिसीजन? क्लियर कुछ भी नहीं है अभी। आप बोलेंगे सर कॉल ऑप्शन ले रखा हूँ, पुट ऑप्शन ले रखा हूँ, तो आप खुद समझ सकते हैं कि कहाँ पे आपको कॉल ऑप्शन से निकल जाना है, कहाँ पे आपको पुट, पुट ऑप्शन से निकल जाना है। पूरा वीडियो जिन लोग अभी तक देखे हैं उनको ये चीज़ समझ में आ जाएगा। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ कि जो मैं फोर स्क्रीन चार्ट दिखाया हूँ, फोर स्क्रीन चार्ट analysis, आप अगर पक्का ट्रेडर है, इनके साथ जो मैं समझाया हूँ वो समझ के ट्रेड कीजिए। डेफिनेटली मार्केट के अंदर आप लूजर नहीं रहेंगे, गेनर रहेंगे। तो थैंक यू फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आपको मेरी बात, मेरा समझने का तरीका अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। जय हिंद, जय भारत।